Welcome to new episode of Singh auto zone. दोस्तों, इस चैनल पर आपको भारत के तकरीबन सभी main stream two wheeler manufacturers से जुड़े अपडेट मिलते रहे हैं। यामाहा से जुड़ा कोई ज़्यादा अपडेट नहीं आया है। काफ़ी कमेंट भी आते हैं कि सर वो यामाहा क्या कर रही है, क्या वो भारत में कोई electric vehicle लॉन्च करेगा? तो बिल्कुल आज का अपडेट उसी से जुड़ा है। यामाहा भी अगले साल तक इलेक्ट्रिक स्कूटर भारत में लॉन्च करेगा। ऑलरेडी जो फिजिबिलिटी स्टडी है वो इनकी कंप्लीट हो गई और टेस्टिंग, इनका एक इलेक्ट्रिक स्कूटर है जो ऑलरेडी ताइवान में बिक रहा है जिसका नाम है EC05, उसकी टेस्टिंग भी भारत में की जा रही है। ताइवान में इसको गोगोरो के साथ मिलकर लॉन्च किया गया है। गोगोरो के पास अपना स्वैपेबल बैटरी सिस्टम बहुत जबरदस्त है वहां पर ताइवान में। यामाहा जो अपने हाई एंड मोटरसाइकिल के लिए जाना जाता है, तो बिल्कुल ये इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल भी डेवलप कर रहे हैं। इसके अलावा भारत में जो ऑलरेडी मॉडल अवेलेबल हैं इलेक्ट्रिक स्कूटर चाहे लाइक माफ कीजिए स्कूटर जो नॉर्मल है, फैसिनो एंड रेज ये जो ब्रांड है, इनका भी कह सकते हैं कि शायद इनका भी इलेक्ट्रिक वर्जन लॉन्च किया जा सकता है। लेकिन दूसरी तरफ यामाहा ये भी कह रहा है कि वो अभी आईसी इंजन्स और ज़्यादा एफिशिएंट नए इंजन बनाने पर लगा हुआ है, क्योंकि उनका मानना है कि फुली इलेक्ट्रिक कन्वर्ट होने में अभी काफ़ी समय लग सकता है। अगर हम EC05 जो इलेक्ट्रिक स्कूटर उसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें lithium ion battery swappable battery system के साथ आता है और जो इसकी मोटर है 6.4 किलोवाट पावर प्रोड्यूस करती है, 26 26 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। 0 to 50 in just 4 second, 4 second में 50 की स्पीड तक ये स्कूटर आ जाता है। टॉप स्पीड इसकी अच्छी है 90 किलोमीटर पर आवर्स। वेट सिर्फ और सिर्फ एक लाइट वेट स्कूटर है, 100 केजी इसका ओवरऑल वेट है। फुल चार्ज 2.5 आवर्स, ढाई घंटे में ये फुल चार्ज हो जाता है। प्राइस का भी कोई आइडिया नहीं है, बट 1 लाख से आसपास इसका प्राइस रहने की उम्मीद है। उम्मीद करते हैं बहुत जल्द लॉन्च को लेकर, लॉन्च डेट को लेकर यामाहा से कोई अपडेट आएगा। जैसे भी आएगा आपके साथ शेयर करूंगा सबसे पहले। दोस्तों एक और अपडेट आपके साथ शेयर करता हूं। ग्लोबली ये कई कंपनीज है, specially Japanese like Yamaha, Honda, Kawasaki, ये सब मिलकर एक स्टैंडर्ड बैटरी पैक पर काम कर रहे हैं। उसका सबसे बड़ा बेनिफिट होगा जो स्वैपेबल बैटरी सिस्टम है उसको डेवलप करने में बहुत हेल्प होगी। अगर सभी गाड़ी का जो बैटरी पैक का साइज है वो सेम रहेगा, अभी ठीक है पावर कम ज्यादा हो सकती है, बट अगर साइज सेम रखे तो इससे स्वैपेबल बैटरी सिस्टम बहुत अच्छे से डेवलप हो सकता है। दो बेनिफिट यहां हमेशा रहते हैं स्वैपेबल बैटरी सिस्टम के। सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आप जो electric vehicle है वो बिना बैटरी के खरीद सकते हो। सीधा आप स्वैप स्टेशन पर जाइए और वहां पर बैटरी आप लीजिए, चार्ज बैटरी आपको मिलेगी। सेकंड, जो चार्जिंग करने की समस्या है वो खत्म हो जाती है, क्योंकि वहां पर आपको स्वैप स्टेशन पर चार्ज बैटरी मिलेगी। आपकी रिचार्ज बैटरी दीजिए और सिंपल चार्ज भी, चार्ज बैटरी आप अपने स्कूटर में डालिए और निकल पड़िए। जो उनका चार्ज है वो बिल्कुल चार्ज बनता रहेगा उनका।
भारत में Sun Mobility swappable battery system पर काफ़ी अच्छा काम कर रही है। Two wheelers, three wheelers, even Ashok Leyland के, के साथ मिलकर ये जो electric बस है उसको भी बैटरी स्वैपिंग सिस्टम पर काम कर रहे हैं, जैसे कि आप इन वीडियो में देख रहे हो। तो उम्मीद है कि बहुत जल्द भारत में भी इस सिस्टम को और ज़्यादा डेवलप किया जाएगा और यामा से जुड़ा कोई भी नया अपडेट आएगा आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।